Hi friends, welcome to Fatima Papa's kitchen. आज अपन बनाते हैं साउथ इंडियन स्टाइल रसम। चार भी बोलते हैं इसको। तरह तरह के चार बनाते हैं, लेकिन आज आप लोग से एक डिफरेंट स्टाइल का रसम आप लोग से शेयर करती हूँ। वो है कि मसाला चार। एकदम बढ़िया सा रहता है। आप लोग रेगुलर रसम के जैसा नहीं जैसा इस तरह से एक मसाला चार बना लेके खाने से एक अच्छा सा फील आता है और दूसरा यह है कि वैरायटी रहता है। तो एक नया रेसिपी आप लोग खाए सो एंजॉय करते हैं। तो लीजिए शुरुआत करते हैं। इसके लिए एक पैन को चढ़ा के उसमें डालते हैं अब अपन ड्राई रेड चिल्ली से एक छः और धनिया एक टेबलस्पून डाल के इसको ड्राई रोस्ट करते हैं। ऑयल कुछ भी नहीं ऐड करते हैं, जस्ट ड्राई रोस्ट करते हैं। तो ये सूखे लाल मिर्चियाँ और धनिया अच्छा सा लो फ्लेम में रख के अच्छा सा भून लेना है इसको। अच्छा सा अरोमा छूटे तक अपन इसको भूनते ही रहना है, चलाते रहना है। उसके बाद अपन बीच बीच में ऐड करते हैं थोड़े से इंग्रेडिएंट्स। वो है कि दस लहसुन के कलियाँ, छिलटे से भी डाल सकते हैं, बगैर छिलके भी डाल सकते हैं, आप लोग की मर्ज़ी। इस तरह से ड्राई रोस्ट कर लेके अब अपन इसमें ऐड करते हैं रा कच्चा नारियल। पूरे एक नारियल, मीडियम साइज़ का नारियल है तो हाफ नारियल समझ लीजिए। एक आधा नारियल को छोटे छोटे पीसेस कट करके इसको भी ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। तो पूरे इंग्रेडिएंट्स को अच्छा सा ड्राई रोस्ट कर लिए बाद अपन इसको पूरा सा स्टव को बंद कर दे के पूरा ठंडा हुए तक अपन इसको ठंडा कर लेना है। तो देखिए इस तरह से पूरा अच्छा सा ठंडा होने के लिए छोड़ दे के वो साइड बाय साइड दूसरे एक भगोने में एक मुट्ठी भर इमली को लेके पूरा अच्छा सा साफ धो लेके पानी में भिगो लेना है, क्योंकि अपन बनाने का रसम है इसलिए इमली थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। या अपन ड्राई रोस्ट कर ले से इंग्रेडिएंट्स पूरे अच्छा सा ठंडे हो चुके हैं। वो ठंडे हो गए बाद एक मिक्सी जार में डाल के अपन इसको फर्स्ट पानी नहीं डाले से एक बार पीस लेना है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक नरम पेस्ट अपन इसको प्रिपेयर कर लेना है। तो देखिए इस तरह से अपने को फर्स्ट पानी नहीं देने से पीस लेना है, उसके बाद पानी डाल के पेस्ट बना लेना है। सिंपल अपने घर में ऐसे इंग्रेडिएंट्स से एकदम मज़ेदार रसम बनता है इससे। तो इस तरह से पेस्ट बना लेके साइड में रख लेके अब अपन जिस बर्तन में अपन Masala Rasam बनाना समझ ले तो वो बर्तन को चढ़ा दे के एक टेबलस्पून ऑयल डाल दीजिए। डाल लेके पूरा अच्छा सा गर्म होना है। मैं यहाँ पे मट्टी के बर्तन में बना रही हूँ। मट्टी के बर्तन में जो भी रेसिपी बनाए तो अल्टीमेट रहता है। आप लोग भी एक बार ट्राई करो। ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं रहता है, बहुत कम दाम में ही मिलते हैं ये मट्टी के बर्तन। तो ये पूरा अच्छा सा गर्म होए बाद इसमें ऐड करते हैं एक टीस्पून राई, मस्टर्ड सीड्स, और ये इसमें ऐड करते हैं एक टीस्पून ज़ीरा।
ये दो इंग्रेडिएंट्स भी अच्छा सा सौते होने के लिए छोड़ देना है। अच्छा सा भून फ्राई कर लेना है अपन इसको। उसके बाद एक मुट्ठी भर करी पत्ते भी डाल देते हैं इसमें। डाल दे के अच्छा सा फ्राई कर लेते हैं इसको। अच्छा सा भून लेना है। ये भून लेने में ही अपने को ये रसम का जो रसम बना रहे हैं ना, उसका बहुत टेस्ट यहाँ पर भी बढ़ता है। तो अच्छा सा भून लेना है, कौन सा भी कच्चा नहीं रहना है, पूरा अच्छे से भून लेना है। उसके बाद अपन अच्छा सा भूने गए बाद अपन इसमें ऐड करते हैं हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। ये हल्दी को भी कच्चा स्मेल गए तक अपन इसको फ्राई कर लेना है। उसके बाद अपन इसमें ऐड करते हैं, ऑलरेडी अपन ड्राई रोस्ट करके नारियल धनिया पीस लिए थे ना, वो पेस्ट को भी डाल दे के ऑलरेडी अपन ड्राई रोस्ट करे हैं, लेकिन थोड़ा सा कच्चा स्मेल कान पर भी रहे तो यहाँ पर अच्छा सा भून लेके कच्चा स्मेल गए तक अपन इसको भून लेना है। उसके साथ साथ इसमें ऐड करते हैं नमक, टेस्ट के मुताबिक का नमक भी यहाँ भी ऐड कर दे के पूरा अच्छा सा भूने गए बाद अपने को तेल छूट रहा बोलते सो समय में अपन ऑलरेडी नीम इमली का पानी भिगा लिए थे ना, वो इमली का पूरा पल्प अपने को पानी इसमें डाल लेना है। जितना अपना को ये रसम के जैसा पानी पानी नहीं रहता है, थोड़ा सा गाढ़ा ही रहता है। तो देख के आप लोग इसको बना लीजिए। थोड़ा पतला होना समझे तो पतला भी कर ले सकते, लेकिन उतना चार के जैसा, रसम के जैसा उतना पतला नहीं रहता है। तो इसको अब अच्छा सा बॉयल होने तक छोड़ देना है। एक five to six minutes boil हो गया बाद अपन इसको डिश आउट कर लेते हैं। सिंपल इंग्रेडिएंट से एक मज़ेदार रसम बनाए अपन। तो देखिए अपने को चावल में बहुत मज़ेदार रहता है ये। वैसे ही flavoured राइसेस में भी ये रसम, ये Masala Rasam को बहुत मीन्स serve करते हैं बहुत जगह। उसके बाद थोड़े से कोतमीर, धनिया के पत्ते भी डाल लेके अपन इसको डिश आउट कर लेते हैं। या ये रेसिपी अगर आप लोग को पसंद आए तो लाइक करो, फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को शेयर करो और अच्छे अच्छे tasty, healthy, quick, unique continental dishes के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगले वीडियो से फिर भी मिलते हैं। Thanks for watching.